नमस्कार दोस्तों, MPN Academy में आप सभी का हार्दिक अभिनंदन है। प्रस्तुत है Bihar Current Affairs. दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग दिसंबर 2023 महीने के Bihar Current Affairs से संबंधित 30 महत्वपूर्ण मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस को हिंदी और इंग्लिश दोनों भाषाओं में व्याख्या के साथ हल करेंगे। MPN Academy का टेलीग्राम पेज अवश्य ज्वाइन करें। टेलीग्राम पर सर्च कीजिए MPN Academy, इस प्रकार से लोगो दिखेगा। क्या क्या मिलेगा आपको इसमें? बीपीएससी से संबंधित अपडेटेड न्यूज आपको मिलेगी। बीपीएससी प्रिपरेशन से संबंधित स्ट्रेटजी और प्लानिंग की PDF आपको फ्री में उपलब्ध कराई जाती है। टेस्ट सीरीज जो ऐप पोर्टल पर उपलब्ध कराया जाता है उसका सिलेबस और टॉपर का रिजल्ट भी MPN Academy ऐप के कोर्सेस और यूट्यूब के वीडियो अपडेट्स भी आपको मिलेंगे। तो इस पेज को अवश्य ज्वाइन कीजिए। पहला प्रश्न है, बिहार में मिशन दक्ष किस मंत्रालय द्वारा शुरू किया गया है? Mission Daksh has been started by which ministry in Bihar? The right answer is option number B, शिक्षा मंत्रालय। राज्य सरकार के सरकारी स्कूलों में कक्षा तीन से आठ तक के पढ़ाई में कमजोर 25 लाख बच्चों को दक्ष बनाने के अभियान की शुरुआत 1 दिसंबर को कर दी गई। विशेष कक्षा के लिए प्रतिदिन साढ़े तीन से सवा चार बजे तक का समय निर्धारित किया गया है। मिशन दक्ष में हर शिक्षक को पाँच पाँच बच्चों को अलग से समूह बनाकर स्कूल अवधि के बाद पढ़ाना है। क्या क्या चीज इसमें कवर किया गया है? कक्षा तीन से आठ तक के ऐसे छात्र जो हिंदी वाक्य धारा प्रवाह नहीं पढ़ सकते हैं, ऐसे छात्र छात्रा जो मौलिक गणित फंडामेंटल मैथ में सक्षम नहीं है और अंग्रेजी वर्णमाला यानी इंग्लिश अल्फाबेट की जानकारी का अभाव जिसमें है। बिहार में जल जीवन हरियाली अभियान की शुरुआत कब हुई थी? When was Jal Jeevan Hariyali campaign started in Bihar? The right answer is option number D, 2019। दो पहलू ऐसे संबंधित जान लीजिए। वर्ष 2012-13 में हरियाली मिशन का शुभारंभ हुआ। इसके बाद से लगभग 4 करोड़ वृक्षारोपण किया गया। राज्य का हरित आवरण 9% से बढ़ करके कितना हो गया है? 15% हो चुका है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने 2 अक्टूबर 2019 को जल जीवन हरियाली अभियान की शुरुआत की थी, जिसका उद्देश्य जलवायु परिवर्तन के प्रतिकूल प्रभावों को कम करना और पर्यावरण की रक्षा करना है। अभी न्यूज में क्यों है? दुबई में 30 नवंबर से 12 दिसंबर तक आयोजित संयुक्त राष्ट्र जलवायु परिवर्तन सम्मेलन कॉप 28 में बिहार ने भाग लिया। इस मौके पर बिहार के जल जीवन हरियाली अभियान और कृषि रोड मैप की खूब प्रशंसा हुई है। भगवान बुद्ध की 100 फीट की सबसे बड़ी प्रतिमा कहाँ स्थापित की गई है? Where has the largest 100 feet statue of Lord Buddha been installed? The right answer is option number D, Bodh Gaya.
बुद्धा इंटरनेशनल वेलफेयर मिशन के द्वारा प्रतिमा का स्थापना किया गया है। बोध गया रिवर साइड अमावा स्थित यह विशाल प्रतिमा यहाँ आने वाले पर्यटकों को अपनी ओर आकर्षित करेगी। बुद्ध की यह प्रतिमा शयन मुद्रा में है, जो 100 फीट लंबी, 30 फीट ऊंची और 24 फीट चौड़ी है। उद्घाटन सत्र में Thailand, Cambodia, Tibet, Sri Lanka, Vietnam, Bangladesh सहित कई देश के वरीय बौद्ध भिक्षु व श्रद्धालु शामिल हुए। हेल्थ केयर ड्रोन का परीक्षण करने वाला देश का पहला संस्थान कौन बना है? Which has become the first institute in the country to test health care drones? The right answer is option number A, AIIMS Patna. Drone परीक्षण में एम्स के कार्यकारी निदेशक डॉक्टर जी के पॉल ने बताया कि यह प्रदर्शन 25 जनवरी 2024 को स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा ड्रोन के लॉन्चिंग की तैयारी का हिस्सा है। एम्स पटना रेड जोन में ड्रोन प्रदर्शन करने वाला देश का पहला संस्थान है। एयरपोर्ट के सात किलोमीटर के दायरे में, जिसके लिए पटना एयरपोर्ट अथॉरिटी से मंजूरी मिली थी, इसका प्रदर्शन किया गया। सीआईएसएफ की पहली महिला महानिदेशक कौन बनी है? Who has become the first woman director general of CISF? The right answer is option number A, Neena Singh. Darbhanga Bihar की निवासी और राजस्थान कैडर की उन्नीस सौ नवासी बैच की आईपीएस ऑफिसर नीना इससे पहले सीआईएसएफ की अतिरिक्त महानिदेशक एडीजी पद पर थीं। नीना 2005 में पुलिस पदक से सम्मानित हो चुकी हैं। इसके अलावा ये सीबीआई की संयुक्त निदेशक के रूप में कार्य करते हुए कई कई प्रोफाइल मामलों की जांच का हिस्सा भी रह चुकी हैं। यदि आप सत्तरवीं BPSC परीक्षा के करंट अफेयर्स का PDF प्राप्त करना चाहते हैं तो इसके बारे में जानकारी यहाँ दी जा रही है। लेकिन आइए इससे पहले जानते हैं कि MPN Academy ऐप ही क्यों, क्योंकि दोस्तों हमने करके दिखाया है। 2020 से लेकर के 2022 तक सिर्फ करंट अफेयर्स का PDF कोर्स ही MPN Academy ऐप पर उपलब्ध था, जिसमें हर एग्जाम में लगभग 30 प्रश्न टैली हुए हैं। आप वीडियो पॉज करके देख सकते हैं सभी एग्जाम्स की डिटेल। अड़सठवीं और उनहत्तरवीं BPSC के लिए, जो कि 2023 में आयोजित किया गया था, डायमंड स्टैटिक जी के टेस्ट सीरीज भी प्रोवाइड किया गया करंट अफेयर्स के अलावा, और 30 से बढ़कर के ये टैली चला गया है 45। और इस बार सत्तरवीं BPSC के लिए हमने एनसीईआरटी का कोर्स लॉन्च किया है और असली धमाका होगा 2024 में। तीनों कोर्स मिलाकर के सत्तरवीं BPSC में हमारा टैली का टारगेट है 120, यानी 150 में से 120 प्रश्न टैली करना है और सिलेक्शन को पक्का करना है। दोस्तों इन एग्जाम्स में MPN Academy ऐप से टैली किए गए सारे प्रश्नों की पूरी डिटेल वीडियो के रूप में आपको टेलीग्राम पेज पर मिल जाएगी। साल भर का करंट अफेयर्स आप केवल 18 घंटे में रिवाइज कर पाएंगे। क्या क्या मिलेगा आपको? तीन तरह के कंटेंट मिलेंगे। वीकली करंट एमसीक्यूज, नेशनल और इंटरनेशनल का। एक PDF को रिवाइज करने में 6 मिनट का समय लगेगा। कुल 50 PDF के लगभग आपको साल भर में प्रोवाइड किया जाएगा, तो 5 घंटे में इसे आप रिवाइज कर पाएंगे। मंथली करंट अफेयर्स के शॉर्ट नोट्स, नेशनल और इंटरनेशनल के बारह PDF मिलेंगे, हर एक महीने का एक PDF। एक PDF को रिवाइज करने में तीस मिनट का समय लगेगा, कुल छः घंटे में इसे रिवाइज कर लेंगे। और बिहार मंथली करंट अफेयर्स के चौदह PDF आपको मिलेंगे, जिसमें बजट और इकोनॉमिक सर्वे यहाँ भी प्रोवाइड किया जाएगा और यहाँ भी। एक PDF को रिवाइज करने में तीस मिनट, कुल सात घंटे। इस प्रकार से अठारह घंटे में साल भर का करंट अफेयर्स आप एक बार रिवाइज कर पाएंगे। MPN Academy ऐप पर दो प्रकार के टेस्ट सीरीज आपको मिलेंगे। एक है एनसीईआरटी टेस्ट सीरीज, बिल्कुल न्यू बीपीएससी और यूपीएससी स्टाइल वाले एमसीक्यूज आपको मिलेंगे। टोटल 36 सेट मिलेगा आपको क्लास वाइज और सब्जेक्ट वाइज, और एक टेस्ट में प्रश्नों की संख्या रहेगी हंड्रेड। दूसरा टेस्ट है diamond static GK test series, whole syllabus का टेस्ट आपको मिलेगा। एक टेस्ट में 120 प्रश्न रहेंगे और सेट की संख्या रहेगी 25। दोनों टेस्ट सीरीज आपको निगेटिव मार्किंग के साथ उपलब्ध है। आपको सत्तरवीं BPSC प्रारंभिक परीक्षा के ये PDF और टेस्ट सीरीज मिलेगा कैसे? गूगल प्ले स्टोर पर MPN Academy टाइप कीजिए, इस तरह का लोगो दिखेगा, ऐप को इंस्टॉल कीजिए। ओटीपी देने के बाद ऐप खुलेगा। स्टोर सेक्शन में नीचे चले जाइएगा, वहां पर आपको कोर्सेस मिलेंगे। तीन प्रकार के कोर्सेस उपलब्ध हैं। करंट अफेयर्स PDF कोर्स सत्तरवीं BPSC के लिए, टेस्ट सीरीज दो प्रकार के एनसीईआरटी और diamond static GK test series. Course पर क्लिक करते ही नीचे पेमेंट का लिंक मिलेगा। बहुत ही मामूली शुल्क के साथ ये टेस्ट सीरीज और करंट अफेयर्स के PDF आपको प्रोवाइड किए जा रहे हैं। पेमेंट करते ही कंटेंट सेक्शन में आपको सारे स्टडी मटेरियल्स उपलब्ध करा दिए जाएंगे। बिहार के किस व्यक्ति को London Organisation of Skill Development LOSD awards 2023 से सम्मानित किया गया है? Which person from Bihar has been conferred with the London Organisation of Skill Development LOSD awards 2023? The right answer is option number D, Sant Kumar Chaudhary. देश के चर्चित शिक्षाविद व मधुबनी निवासी डॉक्टर संत कुमार चौधरी को लंदन के मशहूर लॉर्ड्स क्रिकेट मैदान में इन्हें कौशल विकास के क्षेत्र में बेहतर काम करने के लिए यह अवार्ड दिया गया है। एस के चौधरी एजुकेशनल ट्रस्ट के अध्यक्ष शिक्षाविद डॉक्टर संत कुमार चौधरी को ब्रिटेन की संसद में भारत गौरव अवार्ड भी मिला था। डॉक्टर संत ने कुछ वर्ष पूर्व मधुबनी में अंतर्राष्ट्रीय कृषि सेमिनार आयोजित कराया था। इसमें यूरोपियन यूनियन के 28 देशों के राजदूत और अन्य प्रतिनिधियों ने भी भाग लिया था। बिहार में वर्ष 2022-23 में कुल खाद्यान्न उत्पादन लगभग कितना हुआ है? Approximately what is the total food grain production in Bihar in the year 22-23? The right answer is option number B, लगभग 200 लाख मीट्रिक टन। अर्थ एवं सांख्यिकी निदेशालय की रिपोर्ट के अनुसार कुल खाद्यान्निक फसलों के लिए तिरसठ दशमलव छः आठ लाख हेक्टेयर क्षेत्र से रिकॉर्ड 197.36 लाख मीट्रिक टन, जो कि लगभग 200 लाख मीट्रिक टन हुआ, का उत्पादन प्राप्त हुआ है। फसलों की उत्पादकता पहली बार 31 क्विंटल प्रति हेक्टेयर तक पहुंची है। राज्य के कुल खाद्यान्न उत्पादन में चावल का उत्पादन कितना रहा? अठहत्तर दशमलव सात तीन लाख मीट्रिक टन। गेहूं का रहा है छियासठ लाख मीट्रिक टन तथा मक्का का रहा है 48 लाख मीट्रिक टन। उत्पादकता में देखेंगे तो धान का रहा है छब्बीस दशमलव आठ तीन, गेहूं का रहा है उनतीस दशमलव पाँच और मक्का का सर्वाधिक चौंसठ दशमलव पाँच छः क्विंटल प्रति हेक्टेयर। इससे पहले तीन कृषि रोड मैपों के प्रयासों से राज्य को पांच बार कृषि कर्मण पुरस्कार भी मिला है। बिहार में शुरू की गई मिशन बुनियाद का संबंध किस क्षेत्र से है? Mission Buniyaad started in Bihar is associated with which sector? The right answer is option number B, स्वास्थ्य। बिहार के मेडिकल कॉलेज, जिला सदर अस्पताल एवं अनुमंडलीय अस्पतालों में मिशन 60 और मिशन परिवर्तन की सफलता के बाद अब ग्रामीण क्षेत्रों में प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र, अतिरिक्त प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र, स्वास्थ्य उपकेंद्र इत्यादि में स्वास्थ्य सेवा सुविधा और उपचार के बुनियादी ढांचों को सुदृढ़ करने एवं दवा, उपकरण व मानव बल की उपलब्धता तथा आधारभूत संचार में सुधार हेतु मिशन बुनियाद की शुरुआत की गई है। 26 दिसंबर को पटना के बापू सभागार में आयोजित स्पंदन 2023 कार्यक्रम में उप मुख्यमंत्री सह स्वास्थ्य मंत्री तेजस्वी प्रसाद यादव ने इस मिशन की औपचारिक शुरुआत की। बिहार में लॉजिस्टिक पार्क बनाने के लिए कितने प्रतिशत का अनुदान दिया जा रहा है? What percentage of grant is being given to build logistic park in Bihar? The right answer is option number B, 15 से 20 प्रतिशत। बिहार लॉजिस्टिक नीति के तहत पाँच वर्षों के लिए लॉजिस्टिक मास्टर प्लान बनाया गया है। लॉजिस्टिक पार्क के लिए पहले दो वर्षों में अचल पूंजी का 20 प्रतिशत या अधिकतम 20 करोड़ रुपए का अनुदान मिलेगा। तीसरे वर्ष अचल पूंजी निवेश का 15 प्रतिशत और अधिकतम 10 करोड़ रुपए अनुदान मिलेगा। कंटेनर डिपो पर अचल पूंजी निवेश का 20 प्रतिशत या अधिकतम 10 करोड़ रुपए, वेयर हाउस पर 20 प्रतिशत या अधिकतम 6 करोड़ रुपए, कोल्ड चेन पर 20 प्रतिशत या अधिकतम 4 करोड़ रुपए, कंटेनर फ्रेट स्टेशन पर 20 प्रतिशत या अधिकतम 3 करोड़ रुपए अनुदान मिलेगा। मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क के लिए पहले दो वर्षों के दौरान 20 प्रतिशत या अधिकतम 25 करोड़ का पूंजी निवेश अनुदान मिलेगा। पटना के महावीर मंदिर ने विराट रामायण मंदिर के निर्माण के लिए किस कंपनी के साथ समझौता किया है? Patna's Mahavir temple has signed an agreement with which company for the construction of Virat Ramayana temple? The right answer is option number D, Tata Consulting Engineers. Tata Consulting Engineers Limited की देखरेख में विराट रामायण मंदिर का निर्माण होगा। कंपनी निर्माणाधीन मंदिर के मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल, प्लम्बिंग, लैंडस्केपिंग तक पूरे काम की डिजाइनिंग कर अपनी देखरेख में काम कराएगी। 2025 तक विराट मंदिर बनकर तैयार हो जाएगा। बिहार के पूर्वी चंपारण के चकिया केसरिया नगर के निकट जानकीपुर में बन रहा विराट रामायण मंदिर पटना की महावीर स्थल न्यास समिति नामक संस्था द्वारा बनाया जा रहा है और यहाँ पर विश्व के सबसे बड़े शिवलिंग की भी स्थापना की जाएगी। मैथिली भाषा के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार 2023 से किसे सम्मानित किया गया है? Who has been conferred with Sahitya Akademi awards 2023 for Maithili language? The right answer is option number B, Basukinath Jha. Doctor Basukinath Jha को इनकी पुस्तक बोध संकेतन के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार से सम्मानित करने की घोषणा की गई है। कथेतर साहित्य में पहली बार किसी मैथिली साहित्य को इस पुरस्कार के लिए चयनित किया गया है। इन्हें मंत्रिमंडल सचिवालय राजभाषा विभाग बिहार सरकार के द्वारा 1988 में ग्रियर्सन पुरस्कार से सम्मानित किया जा चुका है। विद्यापति संस्थान दरभंगा के द्वारा डॉक्टर झा मिथिला विभूति सम्मान से भी विभूषित हो चुके हैं। चौदहवीं एग्रीकल्चर लीडरशिप अवार्ड्स 2023 के दौरान बिहार को किसके लिए सर्वश्रेष्ठ पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? Bihar has been awarded the best award for what during the fourteenth agriculture leadership awards 2023? The right answer is option number A, फसल उत्पादन, क्रॉप प्रोडक्शन। भारत के पूर्व न्यायाधीश और केरल के राज्यपाल न्यायमूर्ति पी सदाशिवम की अध्यक्षता में गठित जूरी पैनल ने फसल उत्पादन में उत्कृष्ट प्रदर्शन के लिए बिहार को इस पुरस्कार के लिए चुना है। केंद्रीय कृषि और कल्याण मंत्री अर्जुन मुंडा से पुरस्कार प्राप्त करने के बाद कृषि सचिव संजय कुमार अग्रवाल ने बताया कि कृषि में बिहार की असाधारण उपलब्धियों के चलते यह पुरस्कार मिला है। Bihar dairy and cattle expo 2023 का आयोजन किस शहर में किया गया? In which city Bihar dairy and cattle expo 2023 organised? The right answer is option number B, Patna. Bihar dairy and cattle expo 2023 का आयोजन पशु एवं मत्स्य संसाधन विभाग, कॉम्फेड और बिहार पशु विज्ञान विश्वविद्यालय द्वारा संयुक्त रूप से किया गया। वेटनरी ग्राउंड पटना पर आयोजित प्रदर्शनी में लोगों के आकर्षण का केंद्र पानीपत हरियाणा के गोलू डेयरी फर्म का 10 करोड़ कीमत वाला भैंसा गोलू दो रहा। दिसंबर 2023 महीने में बिहार के किस शहर में गंगा जल आपूर्ति योजना शुरू की गई है? In which city of Bihar has Ganga water supply scheme been started in the month of December 2023? The right answer is option number A, Nawada. मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने 15 दिसंबर को नवादा जिले के कादिरगंज के पैरा गांव में 36 million litre clear water pump house का बटन दबाकर गंगा आपूर्ति योजना के द्वितीय चरण का लोकार्पण किया। मोकामा के हाथीदा से स्टील पाइपलाइन के जरिए राजगीर के समीप नवादा जिले के नारदीगंज प्रखंड मोतनाजे गांव स्थित डिस्टेंशन कैंप तक गंगा जल लाया गया। इसके बाद 20 किलोमीटर की दूरी तय करते हुए नवादा के पौरा गांव स्थित शोधित जल संयंत्र तक गंगा का पानी लाया गया। आप कमेंट बॉक्स में लिखिए कि अब तक कितने शहरों को गंगा जल आपूर्ति योजना से कनेक्ट किया जा चुका है। सभी शहरों का नाम भी लिखिएगा कमेंट सेक्शन में। बिहार के नए मुख्य सूचना आयुक्त कौन बनाए गए हैं? Who has been appointed as the new Chief Information Commissioner CIC of Bihar? The right answer is option number A, Tripurari Sharan. Bihar के राज्यपाल राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर ने 28 दिसंबर को राज्य के पूर्व मुख्य सचिव त्रिपुरारी शरण को राज्य मुख्य सूचना आयुक्त सीआईसी के पद की शपथ दिलाई। बिहार राज्य सूचना आयोग एक वैधानिक निकाय है जिसकी स्थापना जून 2006 में सूचना का अधिकार अधिनियम 2005 की धारा 15 के तहत की गई थी। बिहार बिजनेस कनेक्ट 2023 सम्मेलन में कंपनियों ने बिहार सरकार के साथ लगभग कितने करोड़ रुपए निवेश के समझौते पत्र एमओयू पर हस्ताक्षर किए हैं? In the Bihar Business Connect 2023 conference, companies have signed a memorandum of understanding MOU with the Bihar government to invest approximately how many crores of rupees? The right answer is option number B, पचास हजार करोड़ रुपये। देश विदेश की 302 कंपनियां बिहार में निवेश करेंगी। इन कंपनियों ने राज्य सरकार के साथ पचास हजार पाँच सौ तीस करोड़ रुपए के निवेश के समझौते पत्र पर हस्ताक्षर किए। बिहार की जीविका योजना की शुरुआत किस वर्ष की गई थी? In which year was Bihar Jeevika Yojana started? The right answer is option number A, 2006। Bihar में नीतीश कुमार की सरकार ने साल 2006-7 में इस योजना की शुरुआत वर्ल्ड बैंक से लोन लेकर की थी। जीविका को 2006 में पांच जिलों मुजफ्फरपुर, नालंदा, मधुबनी, पूर्णिया और गया के पांच गांवों में एक पायलट परियोजना के रूप में शुरू किया गया था। सतत जीविकोपार्जन योजना बिहार सरकार द्वारा 5 अगस्त 2018 को 840 करोड़ रुपए के बजटीय परिव्यय के साथ शुरू की गई थी। अभी न्यूज में क्यों है? बिहार की जीविका योजना की गूंज दुनिया भर में पहुंचने लगी है। सतत जीविकोपार्जन योजना के अध्ययन के लिए इंडोनेशिया के विभिन्न प्रांतों से प्रतिनिधि बिहार आए थे। बिहार में पूर्ण शराबबंदी कब लागू की गई? When was complete prohibition implemented in Bihar? The right answer is option number C, 1 April 2016। Bihar में 1 अप्रैल 2016 से नीतीश कुमार की सरकार ने पूर्ण शराबबंदी कर रखी है। न्यूज में भी क्यों है? इंडोनेशिया के विभिन्न प्रांतों से बिहार आए प्रतिनिधियों ने सूबे में लागू शराबबंदी की सराहना की है। प्रतिनिधिमंडल में शामिल इंडोनेशिया पश्चिमी सुमात्रा के गवर्नर मिहियल्दी ने राज्य में लागू शराबबंदी की सराहना करते हुए अपने प्रांत में भी इसे लागू करने की बात कही। बिहार कृषि विश्वविद्यालय किस जिले में स्थित है? In which district is the Bihar Agriculture University BAU located? The right answer is option number B, Bhagalpur. यह बिहार राज्य सरकार के अधीन एक स्वायत्त संस्थान है जिसकी स्थापना 5 अगस्त 2010 को भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद आईसीएआर के तहत की गई थी। वर्तमान में यह बिहार कृषि महाविद्यालय सबौर भागलपुर परिसर में स्थित है, जो राज्य का सबसे पुराना कृषि महाविद्यालय है। न्यूज में भी क्यों है? मखाना और अन्य फसलों के मूल्य संवर्धन के लिए बिहार एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी में द्वितीयक यानी सेकेंडरी कृषि महाविद्यालय बनेगा। यहाँ एक फसल के अलग अलग उत्पाद बनाकर बाजार में लाने पर शोध होगा। इस कॉलेज में द्वितीयक कृषि से संबंधित कई कोर्सों की पढ़ाई की जाएगी। बिहार ही नहीं, देश में यह इस तरह का पहला कॉलेज होगा। खेलो इंडिया पैरा गेम्स 2023 की पदक तालिका में बिहार का स्थान क्या रहा? What was the position of Bihar in the medal table of Khelo India Para Games 2023? The right answer is option number C, बाईसवें स्थान पर रहा बिहार। प्रथम खेलो इंडिया पैरा गेम्स 2023 नई दिल्ली में 17 दिसंबर को संपन्न हुआ। हरियाणा ने 40 स्वर्ण, उनचालीस रजत और 26 कांस्य सहित कुल 105 पदकों के साथ शीर्ष स्थान प्राप्त किया। बिहार ने 6 रजत और 3 कांस्य पदक के साथ कुल 9 पदक जीतकर पदक तालिका में 22वां स्थान प्राप्त किया। पदक तालिका में झारखंड और अरुणाचल प्रदेश की टीम संयुक्त रूप से अंतिम यानी 25वें स्थान पर रही। प्रो कबड्डी लीग की पटना पायरेट्स टीम का शीर्षक प्रायोजक कौन है? Who is the title sponsor of Patna Pirates team of Pro Kabaddi League? The right answer is option number B, Bihar सरकार, government of Bihar. Patna Pirates के खिलाड़ी आनंदमय बिहार यानी ब्लिसफुल बिहार लिखकर जर्सी पहनकर खेलेंगे। यह बिहार टूरिज्म का मोटो है। बिहार पहली बार किसी खेल का प्रायोजक बन रहा है। प्रो कबड्डी लीग में पटना के संदीप कुमार को पहली बार बिहार से पटना पायरेट्स की टीम में चुना गया है। पटना पायरेट्स ने लगातार तीन सीजन में रिकॉर्ड तीन बार प्रतियोगिता जीती है। यह लगातार दो खिताब जीतने वाली एकमात्र टीम भी है। बिहार कला संस्कृति एवं युवा विभाग द्वारा राजकीय सम्मान लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से किसे सम्मानित किया गया है? Who has been honoured with the state honour life time achievement award by the Bihar art culture and youth department? The right answer is option number D, Lakhi Chand Manjhi. Bidesiya के जनक भिखारी ठाकुर, जिन्हें भोजपुरी के शेक्सपियर के रूप में भी जाना जाता है, की 136वीं जयंती पर भारतीय नृत्य कला मंदिर में कला संस्कृति एवं युवा विभाग की सहयोग से भिखारी ठाकुर रंग मंडल प्रशिक्षण एवं शोध केंद्र द्वारा भिखारी द किंग नामक दो दिवसीय सांस्कृतिक कार्यक्रम किया गया। इस अवसर पर कला संस्कृति एवं युवा विभाग ने लखीचंद मांझी को राजकीय सम्मान लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से सम्मानित किया। किस जिले के कजरा बिजली घर से एक सौ पचासी मेगावाट सोलर बिजली का उत्पादन किए जाने की घोषणा की गई है? It has been announced to produce 185 megawatt solar power from Kajra power house located in which district? The right answer is option number D, Lakhisarai. आगामी डेढ़ वर्षों में लखीसराय के कजरा बिजली घर से एक सौ पचासी मेगावाट सोलर बिजली का उत्पादन होने लगेगा। देश में सोलर बिजली का यह सबसे बड़ा भंडारण क्षमता वाला यूनिट है। Bihar state power generation company limited ने कजरा बिजली घर से उत्पादन शुरू करने के लिए टेंडर जारी कर दिया है। जनवरी तक चयनित एजेंसियों को काम दे दिया जाएगा। मार्च 2024 तक कजरा बिजली घर का काम शुरू करने का लक्ष्य रखा गया है। पटना में आयोजित पूर्वी क्षेत्रीय परिषद की 26वीं बैठक में कुल कितने एजेंडों पर चर्चा हुई? How many agendas were discussed in the twenty six meeting of Eastern Regional Council held in Patna? The right answer is option number C, 21। पूर्वी क्षेत्रीय परिषद के सदस्य राज्यों में बच्चों और महिलाओं के स्वास्थ्य व शिक्षा से जुड़ी योजनाओं की हर तीन माह पर उच्च स्तरीय समीक्षा होगी। गृह मंत्री अमित शाह की अध्यक्षता में पटना के सीएम सचिवालय में हुई परिषद की 26वीं बैठक में यह निर्णय हुआ। बैठक में चार राज्यों झारखंड, पश्चिम बंगाल, उड़ीसा और बिहार के मुख्यमंत्रियों को शिरकत करनी थी, लेकिन बिहार के सीएम को छोड़कर तीन राज्यों के प्रतिनिधियों ने हिस्सा लिया। बैठक में बिहार में लग रहे स्मार्ट प्रीपेड मीटर की सफलता की कहानी दिखाई गई। अब तक इक्कीस लाख नवासी हजार मीटर लगाकर देश में अव्वल बने बिहार ने इसके सामाजिक व वित्तीय प्रभाव के बारे में बताया। बिहार देश का इकलौता राज्य है जो सभी तरह के उपभोक्ताओं के यहाँ स्मार्ट मीटर लगा रहा है। मैथिली के लिए साहित्य अकादमी युवा पुरस्कार 2023 से किसे सम्मानित किया गया है? Who has been awarded the Sahitya Akademi Yuva Puraskar 2023 for Maithili? The right answer is option number D, Sanskriti Mishra. Sahitya Akademi ने मैथिली भाषा के लिए संस्कृति मिश्र, जो कि दरभंगा की है, के कविता संग्रह कहबाक अछि हमरा को इस पुरस्कार के लिए चुना है। साहित्य अकादमी युवा पुरस्कार किसी लेखक जिसकी उम्र पुरस्कार वर्ष में 1 जनवरी को 35 वर्ष से कम हो की पुस्तक पर दिया जाता है। पुस्तक गांधी चंपारण और महिलाएं के लेखक कौन हैं? Who is the author of the book Gandhi Champaran and women? The right answer is option number A, Bhairav Lal Das. इतिहासकार और लेखक भैरव लाल दास ने चंपारण आंदोलन पर गहन शोध किया है। इन्होंने अपने शोध के जरिए गांधी जी से जुड़े कई नए तथ्यों को प्रकाश में लाया है। इतिहासकार की लिखित पुस्तक गांधी चंपारण और महिलाएं का लोकार्पण गांधी संग्रहालय पटना में किया गया। चंपारण में महिलाओं की समस्याओं के निदान के लिए स्वयंसेवकों की प्रतिनियुक्ति गांधी जी का पहला प्रयोग था। महिलाओं के संबंध में गांधी जी क्या सोचते थे, क्या लिखते थे और उनकी कैसी अवधारणा थी, इस ऐतिहासिक तथ्यों को एकत्र करने का लेखक ने प्रशंसनीय प्रयास किया है। देश के सबसे पुराने जाने वाले बाघ किस टाइगर रिजर्व में रहते हैं? In which tiger reserve do the oldest known tigers of the India live? The right answer is option number D, Valmiki tiger reserve. Bihar के इकलौते वाल्मीकि टाइगर रिजर्व के बाघ देश के सभी टाइगर रिजर्वों के बाघों से अलग हैं। इनके जीन सबसे प्राचीन हैं। भारतीय वन्य जीव शोध संस्थान के हालिया रिसर्च से यह खुलासा हुआ है। संस्थान ने 36 टाइगर रिजर्वों के बाघों के ग्यारह सौ सैंतालीस सैंपल लिए थे। इनमें से 718 सैंपल का सफलतापूर्वक परीक्षण किया गया। परीक्षण में दिखा कि वाल्मीकि टाइगर रिजर्व के बाघों के आनुवांशिक लक्षण सबसे अलग हैं। वन्य जीवों के अलावा औषधीय गुणों से भी वाल्मीकि टाइगर रिजर्व का जंगल भरा हुआ है। सोमेश्वर की पहाड़ियों से लेकर आसपास के क्षेत्रों में छप्पन प्रकार की जड़ी बूटी मिलती है। 114 प्रकार के घास के साथ ही साथ छियासी प्रकार के पेड़ भी यहाँ पाए जाते हैं। राष्ट्रीय अपराध रिकॉर्ड ब्यूरो एनसीआरबी द्वारा जारी 2020-22 के आंकड़ों के अनुसार गंभीर अपराध के मामलों में पूरे देश में बिहार की रैंक क्या है? According to the data of 2020-22 released by the National Crime Records Bureau NCRB, what is the rank of Bihar in the entire country in cases of serious crime? The right answer is option number C, 21. गंभीर अपराध के मामले में पहले स्थान पर केंद्र शासित प्रदेश दिल्ली है। यहाँ गंभीर अपराध के मामलों की दर 1424 है, जबकि बिहार में गंभीर अपराध की दर है एक सौ अड़सठ। देश में दूसरे स्थान पर केरल है। रिपोर्ट के अनुसार बिहार में प्रति लाख आबादी पर अपराध दर है 277। देश में सबसे अधिक तीन हजार चार सौ इक्यानवे हत्याएं उत्तर प्रदेश में दर्ज की गई हैं। प्रति लाख आबादी में हत्या दर के मामले में भी बिहार टॉप 10 राज्यों से बाहर है। राज्य खाद्य सुरक्षा सूचकांक 2022-23 में बिहार का स्कोर क्या है? What is the score of Bihar in the state food safety index 22-23? The right answer is option number B, 20.5। पिछले पाँच वर्षों में महाराष्ट्र, बिहार, गुजरात और आंध्र प्रदेश सहित 20 बड़े भारतीय राज्यों में से 19 ने वर्ष 2019 की तुलना में 2022-23 में स्कोर में गिरावट का अनुभव किया है। पाँच वर्षों में स्कोर में सबसे बड़ी गिरावट महाराष्ट्र में देखी गई है, जिसमें 74 की तुलना में 2023 में स्कोर रहा 45। इसके बाद बिहार का स्थान है, जिसने 2019 में 46 की तुलना में 2023 में 20.5 का स्कोर प्राप्त किया। दोस्तों, जैसा कि बताया गया है, इस वीडियो लेक्चर का PDF आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों भाषाओं में अलग-अलग फुल डिस्क्रिप्शन के साथ MPN Academy ऐप पर प्राप्त होगा। दोस्तों, इन PDF के सहारे आप इस वीडियो लेक्चर को आसानी से पाँच से छः मिनट में रिवाइज कर पाएंगे, जिससे आपका बहुत सारा समय बचेगा, जिसे आप स्टैटिक पोर्शन पर खर्च कर सकते हैं और अपने टाइम को बेटर मैनेज कर सकते हैं। MPN Academy ऐप का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स और पिन कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा। चलिए अंतिम प्रश्न को हल करते हैं। विश्व का सबसे बड़ा बौद्ध स्तूप कहाँ है? Where is the world's largest Buddhist stupa? The right answer is option number C, Kesariya. भगवान बुद्ध जब महापरिनिर्वाण ग्रहण करने कुशीनगर उत्तर प्रदेश जा रहे थे तो वह एक दिन के लिए केसरिया पूर्वी चंपारण बिहार में ठहरे थे। जिस स्थान पर ठहरे थे उसी जगह पर कुछ समय बाद सम्राट अशोक ने स्मरण के रूप में स्तूप का निर्माण कराया था। अभी न्यूज में क्यों है? मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने केसरिया को पर्यटकीय सुविधाओं की सौगात दी है।
इन्होंने लगभग 27 करोड़ की योजनाओं का उद्घाटन व शिलान्यास किया। इसमें लगभग 20 करोड़ से बनने वाले टूरिस्ट फैसिलिटी का शिलान्यास किया गया और लगभग 7 करोड़ की लागत से बने मार्गीय सुविधा केंद्र से कैफेटेरिया का उद्घाटन किया गया। दोस्तों, दिसंबर 2023 महीने के Bihar Current Affairs से संबंधित जितने भी महत्वपूर्ण प्रश्न बन सकते थे उसे हमने 30 एमसीक्यूज में शामिल किया है। लेकिन दोस्तों, इसके अलावा भी बहुत सारे ऐसे अतिरिक्त करंट अफेयर्स होते हैं जो उतने इंपॉर्टेंट नहीं होते हैं, लेकिन कई बार एग्जाम में दिखाई दे जाते हैं। इसी के लिए हमने ये चलते चलते सेक्शन बनाया है। दोस्तों, इसके कंटेंट आपको पॉइंट वाइज फॉर्मेट में PDF में मिलेगा। इसे वीडियो में शामिल नहीं किया जा रहा है क्योंकि इससे वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा। दोस्तों, इसी के साथ Bihar Current Affairs के इस संस्करण को समाप्त करने की आपसे इजाज़त चाहूँगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you very much. जल्द ही मिलते हैं अगले वीडियो में। All the best for your exam preparation.